आईपिल के 16 सीजन का आगास होने वाला है आईपिल का पहला मुकाबला है मिस्थोनी की टीम चैनल सूपर केंग्स और हार्दिक पांडे की टीम गुजराज जाइंट्स के बीच होगा आपको बता दे आईपिल के नई सीजन में एहम बदलाव किये गए हैं जिस तरह आईपिल में एक-एक रन का बेहत महत्व है कई बार टीमें सर्फ एक गलत वाइट या फिर एमपायर दवारा दिये गए एक गलत नोबॉल के चलते मैच हार जाती हैं इसे देखते हुए आईपिल में एक नया नियम लाए गया है रिव्यू लीने का सिस्टम ही बदलने वाला है अब टीमें वाइट या फिर नोबॉल के लिए भी रिव्यू ले सकेंगे जैसे किसी बल्यबास के पीछे से गेंद निकली एमपायर को लगा कि गेंद किसी हिस्से को छूकर पीछे गई है और उसने वाइड नहीं दी तो बल्यबास इस पर रिव्यू ले सकेंगे अगर रिव्यू सही हुआ तो रिव्यू बचा रहेगा नहीं तो बेकार हो जाएगा वहीं इस नियम का फाइडा बल्यबास ही नहीं गेंद बास को भी मिलेगा मैच के दोरान अगर एमपायर किसी बॉल को वाइड करार देता है और गेंद बास को लगता है कि वो बॉल सीमा रिखा के अंदर थी तो वो रिव्यू ले सकता है ऐसे में अगर वो सही साबित होता है तो गेंद डॉट हो जाएगी और विपक्षी टीम का एक रन कम हो जाएगा बता दे विमिन्स IPL में वाइड के लिए DRS लेने का नियम पहले ही लागू हो चुका है